रिसेंटली फ्रेंच अथॉरिटीज ने 300 से ज्यादा लोगों को कैरी कर रहे एक एयरक्राफ्ट को डिटेन किया, क्योंकि उनका मानना है कि ये दुबई से nicaragua जाता हुआ एयरक्राफ्ट ह्यूमन ट्रैफिकिंग विक्टिम्स को कैरी कर रहा था। दोस्तों, आपने शायद nicaragua का नाम ना सुना हो, लेकिन ये सेंट्रल अमेरिका की लार्जेस्ट कंट्री है जो illegalimmigration के मामले में काफी आगे आती है, क्योंकि यहाँ से कई लोग यूएस और Canada में इलीगल एंट्री लेते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये कंट्री सेंट्रल अमेरिका की सेकंड मोस्ट पुअर कंट्री है और यहाँ के ज्यादातर लोग पिछले तीस साल से मैसिव पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट की चपेट में है। इसी के साथ यहाँ पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट्स और अपोजिशन ग्रुप्स के बीच में वॉर्स होना भी काफी कॉमन है, जो लिविंग कंडीशन को और ज्यादा वर्स बना देता है। पिछले कुछ सालों से यहाँ ह्यूमन ट्रैफिकिंग और सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन के केसेस बढ़ते हुए देखे गए हैं और इसी illegalimmigration पर बेस्ड शाहरुख खान की नई फिल्म dunki भी रिलीज हो चुकी है। ऐसे में यहाँ की सरकार के पास रिसोर्सेज ही नहीं है कि वो अपने बॉर्डर्स को प्रॉपर्ली पेट्रोल करे या बाहरी लोगों को अपने देश में आने से रोके, और काफी हद तक यहाँ के रिलैक्स वीजा नॉर्म्स भी इस पॉलिसी के लिए जिम्मेदार हैं। हाल ही में आई शाहरुख खान की फिल्म dunki, जो illegalimmigration पर बेस्ड है, उसमें दिखाए गए सिनेरियो काफी हद तक इस देश में भी देखे जाते हैं और nicaragua dunki मारने वालों के लिए एक बहुत अहम देश है। इस वीडियो को अभी शेयर करें और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मुझे अभी फॉलो करें।